दोस्तों top ten selling cars की लिस्ट में फिर से एक बहुत ही तगड़ी उथल पुथल आपको देखने को मिलेगी, जो कल भूकंप आया था, मेरे ख्याल से तो इसी लिस्ट में आया था वो। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं वीडियो और इसमें हम देखते हैं कि इंडिया में सितंबर 2023 में टॉप टेन गाड़ियाँ जो बेची गई हैं, यानी सबसे ज़्यादा बेची गई हैं, वो कौन सी हैं। तो वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट देखना, जिससे कि आपको पता लग जाएगा कि मार्केट में कौन सी गाड़ी कितने कॉम्पिटिशन में बनी हुई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello everybody and welcome back to our channel study autos. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को मिस ना कर सकें। और फ्रेंड्स, जो हमारी ब्रांड वाइज जो मैं आपको प्राइस लैब के अकॉर्डिंग जो कारें बता रहा था, उसके बीच में ये लिस्ट आपको प्रोवाइड करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये वीडियो आपको सबसे पहले प्रोवाइड करवाई है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसमें हमारी जो टेंथ पोजीशन की कार है वो एक ऐसी कार है जो कि दो महीने बाद यानी जुलाई और अगस्त में वो बाहर हो चुकी थी, लेकिन अब उसने टेंथ पोजीशन पे फिर से एंट्री करी है, वो है Hyundai की वेन्यू। और ये टेंथ और नाइन्थ एक ऐसी ऐसी पोजीशन होती है जहाँ से गाड़ी खिसकती हुई देर ही नहीं लगाती। तो यहाँ पिछले महीने जो है वो फ्रॉन्क्स थी, मतलब नाइन्थ पे फ्रॉन्क्स थी, और अगर टेंथ पोजीशन की बात करूँ तो वो थी मारुति इको, जो कि दोनों ही इस बार बाहर हो चुकी हैं। तो यहाँ वेन्यू ने टेंथ पोजीशन पे बाजी मारी है। अगर वेन्यू के मैं यूनिट्स की बात करूँ तो वो है बारह हज़ार दो सौ चार यूनिट इस महीने बेची गई हैं। प्राइस स्टार्ट होता है, प्राइस मैं आपको सारे एक्सशोरूम बताऊँगा और कंप्लीट रेंज बताऊँगा कि आपको किस रेंज में गाड़ी मिलती है। सात लाख सतहत्तर हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होती है और तेरह लाख अड़तालीस हज़ार में आपको मिल जाएगी। इंजन और माइलेज की बात करूं तो इंजन में आपको friends one litre petrol, one point two litre petrol और one point five litre diesel engine मिलता है। इन तीनों की अक्यूमुलेटेड माइलेज है अट्ठारह से लेके बीस किलोमीटर पर लीटर की। तो ये हो गई वेन्यू आपकी जो कि टेंथ पोजीशन पर बनी हुई है। नेक्स्ट कार है फ्रेंड्स नाइन्थ पोजीशन पर, वो है Hyundai Creta। Hyundai Creta की बारह हज़ार सात सौ सत्रह यूनिट इस महीने बेची गई हैं। प्राइस की बात करूं तो दस लाख सतासी हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होती है और उन्नीस लाख बीस हज़ार तक आपको मिल जाती है। अगर आपको ऑन रोड प्राइस चेक करने हैं तो आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग, डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग अपना जो प्राइस है ऑन रोड किसी भी साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। काफ़ी साइट्स आजकल अवेलेबल हैं। क्रेटा में आपको मिलने वाले जो इंजन हैं वो हैं 1.4 लीटर एंड 1.5 लीटर पेट्रोल, दो इंजन आपको मिलते हैं और एक मिलता है आपको 1.5 लीटर डीजल इंजन। तीनों की अक्यूमुलेटेड माइलेज है 16 से लेकर 23 किलोमीटर पर लीटर की। अगर क्रेटा की पोजीशन की बात करूं तो पिछले महीने के मुकाबले इसकी तीन पोजीशन डाउन हुई है फ्रेंड्स। ये पिछले महीने जो है वो सिक्स्थ पोजीशन पर थी और अब ये नाइन्थ पर पहुंच गई है। अगली कार की बात करें उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको Hyundai की सभी कार्स के बारे में जानना है फ्रेंड्स तो ऊपर आई बटन में आ रहे लिंक से आप जाके वो वीडियो चेक करके आप देख सकते हैं कि Hyundai में आपको कौन से प्राइस स्लैब में कौन सी गाड़ी मिल जाती है। वो हमने सारा सब कुछ उसमें प्रोवाइड करवा रखा है। अगर बात करते हैं अगली कार की तो वो है टाटा पंच। टाटा पंच एक ऐसी गाड़ी है फ्रेंड्स जिसने तीन पोजीशन डाउन किया है। क्रेटा की तरह ही इसने तीन पोजीशन डाउन किए हैं।
अगर यूनिट्स की बात करूं तो तेरह हज़ार छत्तीस यूनिट इस महीने बेची गई हैं और इस कार का प्राइस स्टार्ट होता है छः लाख से स्टार्ट होके ये दस लाख दस हज़ार तक आपको मिल जाती है। ये सारे प्राइसेस आपको एक्स शोरूम ही मिलेंगे, मैंने आपको ये बता दिया। अगर बात करें इसके इंजन की और माइलेज की, इसमें आपको 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है जो कि अब आपको सीएनजी के साथ भी मिलने लगा है। पेट्रोल में इसकी माइलेज है 20 किलोमीटर पर लीटर की और सीएनजी में इसकी माइलेज जो कंपनी क्लेम करती है वो है 26.9 किलोमीटर पर केजी की। अब फ्रेंड्स जो नेक्स्ट कार है उसने एक पोजीशन का इम्प्रूवमेंट दिखाया है इस बार, जो कि है आपकी एक एमयूवी सेगमेंट की कार या एमपीवी भी हम कह सकते हैं, मारुति अर्टिगा। तेरह हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस यूनिट इस महीने बेची गई हैं और ये गाड़ी स्टार्ट होती है आठ लाख चौंसठ हज़ार से और जाती है तेरह लाख आठ हज़ार तक। अगर मैं इंजन की बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ एक ही इंजन मिलता है, 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन, और जिसमें आपको सीएनजी का ऑप्शन भी कंपनी प्रोवाइड करती है। 20 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज आपको मिल जाती है पेट्रोल में और 26 किलोमीटर पर केजी की माइलेज आपको मिल जाती है सीएनजी में। अगली गाड़ी है फ्रेंड्स, इसने भी एक पोजीशन इंप्रूव किया है इस बार, वो है आपकी सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली compact sedan Maruti Dzire. Maruti Dzire की 13,880 यूनिट इस महीने बेची गई हैं दोस्तों। अगर प्राइस की बात करूं डिज़ायर की तो वो स्टार्ट होता है छः लाख इक्यावन हज़ार से लेके नौ लाख उनतालीस हज़ार तक। और इंजन जो इसमें अब मिलता है आपको वो मिलता है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जो कि आपको सीएनजी के साथ मिलने वाला है। 22 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज इसमें कंपनी क्लेम करती है पेट्रोल में और 31 किलोमीटर पर केजी की माइलेज कंपनी क्लेम करती है सीएनजी में। अब दोस्तों बात करते हैं अगली गाड़ी की, जो कि आप ये कहेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, वो है आपकी मारुति स्विफ्ट, जो कि डायरेक्ट फिफ्थ पोजीशन पर आ गई है फर्स्ट से। मतलब आप देखेंगे आगे चल के कि ऐसी कौन सी गाड़ियां हैं चार जिसने इसको फिफ्थ पे धकेल दिया है, तो वो देखेंगे हम आगे। अब बात करते हैं हम स्विफ्ट के बारे में, तो स्विफ्ट की 14,703 यूनिट इस महीने बेची गई हैं। गाड़ी का प्राइस स्टार्ट होता है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार से लेके नौ लाख तीन हज़ार तक आपको मिल जाएगी, यानी छः से लेके नौ लाख में ये गाड़ी सिमट जाती है। इंजन की बात करते हैं तो वही इसमें 1.2 लीटर का आपको पेट्रोल इंजन मिलता है सीएनजी के साथ, जिसमें आपको 23 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज कंपनी क्लेम करती है पेट्रोल में, और सीएनजी में आपको 30 किलोमीटर पर केजी की माइलेज कंपनी क्लेम करती है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं उस गाड़ी की जिसने अपनी पोजीशन को हिलने भी नहीं दिया, ना तो इम्प्रूवमेंट किया और ना ही डाउनग्रेड किया। अगर पॉजिटिव रिजल्ट नहीं है तो इसने नेगेटिव रिजल्ट भी नहीं दिया है। वो गाड़ी है फ्रेंड्स सबकी चाहिए थी एक compact SUV Maruti Brezza. Maruti Brezza की इस महीने पंद्रह हज़ार एक यूनिट बेची गई हैं और इस गाड़ी का प्राइस स्टार्ट होता है आठ लाख उनतीस हज़ार से लेके चौदह लाख चौदह हज़ार तक। ठीक है दोस्तों, अगर इंजन की बात करें तो इंजन में आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है और जो कि आपको सीएनजी के साथ मिलने लग गया है। पेट्रोल में इसकी माइलेज है 19 से लेके 20 किलोमीटर पर लीटर की और सीएनजी में कंपनी इसमें माइलेज क्लेम करती है आपकी 25 किलोमीटर पर केजी की। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात आती है उस गाड़ी की जिसने की लिस्ट को क्या सभी को चौंका दिया है, वो है आपकी सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली इंडियन कार, भारतीय कार, भारतीय ब्रांड की कार टाटा नेक्सॉन।
फ्रेंड्स, टाटा नेक्सॉन पिछले दो महीनों से काफ़ी ज़्यादा हैम्पर कर रही थी इसकी सेल्स, वो था इसका रीज़न फेसलिफ्ट का। लेकिन फेसलिफ्ट लॉन्च हो चुका है और लॉन्च होने के साथ ही इसने छप्पड़ मार दिए हैं सेल्स में। 15,325 यूनिट सितंबर 2023 में बेची गई हैं और जो प्राइसेस हैं इस गाड़ी के वो हैं आठ लाख दस हज़ार से लेके पंद्रह लाख पचास हज़ार तक। फ्रेंड्स, अगर आपने टाटा Nexon facelift की वीडियो जो हमने चैनल पर डाली थी अगर नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आ रहे लिंक से आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर इंजन की बात करूं तो इंजन सेगमेंट आपको वही पिछला सेम रखा गया है, 1.2 लीटर पेट्रोल, 1.5 लीटर डीजल, ये दो इंजन ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और पेट्रोल में इसकी माइलेज है 17 किलोमीटर पर लीटर, डीजल में कंपनी माइलेज क्लेम करती है 25 किलोमीटर पर लीटर की। इसने इस लिस्ट में फ़िलहाल एंट्री करी है और, और आगे देखते हैं ये गाड़ी क्या करती है, आगे टॉप पे जाएगी या फिर नीचे जाएगी, वो तो अगले महीने ही पता लगेगा। उसके लिए आपको चैनल के साथ बना रहना पड़ेगा, आपको सब्सक्राइब करना चाहिए चैनल को। फ्रेंड्स, मेरी ये रिक्वेस्ट है, सजेशन मानो, रिक्वेस्ट मानो, कुछ भी मानो, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। अब फ्रेंड्स बात आती है टॉप टू कारों की, जो कि फिर से वही मारुति मारुति ही बाजी मार सकती है फर्स्ट और सेकंड पोजीशन पर। तो सेकंड पे जो गाड़ी है उसने एक पोजीशन इंप्रूवमेंट दिखाया है, वो है मारुति वैगनार। मारुति वैगनार की 16,250 यूनिट इस महीने बेची गई हैं। पाँच लाख चौवन हज़ार से लेकर सात लाख बयालीस हज़ार तक ये गाड़ी आपको मिल जाती है। इसमें आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं जो कि आपको सीएनजी के साथ मिलने वाले हैं, मतलब वन लीटर का इंजन पेट्रोल में और 1.2 लीटर का इंजन पेट्रोल में। 24 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज कंपनी क्लेम करती है इसकी पेट्रोल में और 34 किलोमीटर की माइलेज कंपनी क्लेम करती है सीएनजी में। अब फ्रेंड्स बात आती है किंग ऑफ this list, जो कि है मारुति बलेनो। मारुति बलेनो की 18,417 यूनिट बेची गई हैं, जिसके साथ ये गाड़ी अब इस लिस्ट की इस महीने की किंग हम कह सकते हैं। अब प्राइस की बात करते हैं तो छः लाख इकसठ हज़ार से इस गाड़ी का प्राइस स्टार्ट होता है और नौ लाख अट्ठासी हज़ार तक ये गाड़ी आपको मिल जाएगी, जिसमें आपको 1.2 लीटर का के सीरीज़ इंजन मिलता है, जो कि आपको 19 किलोमीटर से लेकर 22 किलोमीटर की जो माइलेज है वो कंपनी क्लेम करती है इसमें, और 30 किलोमीटर पर केजी की माइलेज जो वो कंपनी क्लेम करती है सीएनजी में। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारी लेटेस्ट playlist जो कि है कि ब्रांड वाइज हमने सारी गाड़ियों को कवर किया है, प्राइस के हिसाब से आपको कौन सी गाड़ी का कौन सा वेरिएंट मिल जाता है सब कुछ कवर किया है। अगर आपने वो playlist चेक नहीं करी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिलेगा और आई बटन में भी मैंने रेगुलर उसके लिंक डाले हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो वो वीडियोज़ आप जाके ज़रूर चेक करें, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा अगर आप एक नई कार प्लान कर रहे हैं तो। वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी नई कार प्लान करना चाहते हैं। इस लिस्ट के अकॉर्डिंग वो गाड़ी की मार्केट वैल्यू को आप पता कर सकते हैं, तो आप उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन आप तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वीडियोस को देखते रहिए। काफ़ी अच्छा कंटेंट आपको मैं प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूँ, फिर भी अगर कोई कमी रह जाती है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks, have a good day.